नमस्कार जूनियर्स, मेरा नाम है Aditya Sharma और आप देख रहे हैं Commerce Bhaiya. सर, मुझको बहुत सारी क्वेरीज आ रही है, क्या भैया आईपी यूनिवर्सिटी का कोई नया राउंड होगा, क्या आईपी यूनिवर्सिटी का सीयूईटी का नया राउंड होगा या फिर सीईटी का नया राउंड होगा, या फिर आईपी यूनिवर्सिटी क्या एक और राउंड करवाएगा, वो ऑनलाइन करवा सकता है, ऑफलाइन करवा सकता है। बहुत सारे आप लोगों के डाउट्स आ रहे हैं क्या आईपी यूनिवर्सिटी का राउंड एट होगा या फिर नहीं होगा, इसके बारे में बात करते हैं। शुरू करते हैं स्टूडियो को बने किसी प्रॉफिट लॉस के। तो जूनियर, सबसे पहले तो हम लोग यही बात करते हैं कि आईपी यूनिवर्सिटी के नए राउंड के लिए अभी भी बच्चे परेशान क्यों हो रहे हैं। कितने सारे बच्चे हैं जो कि अभी भी परेशान हो रहे हैं कि भैया आईपी यूनिवर्सिटी का क्या कोई नया राउंड होगा, क्या आईपी यूनिवर्सिटी का सीईटी का एट्थ राउंड होगा या फिर नहीं होगा, स्पॉट राउंड फोर करवाया जाएगा नहीं करवाया जाएगा, क्या वो ऑनलाइन हो सकता है, क्या वो ऑफलाइन में ही करवाया जाएगा। बहुत सारे तरीके के डाउट्स बहुत सारे बच्चों को आ रहे हैं। वो इसलिए आ रहे हैं क्योंकि एक तो आईपी यूनिवर्सिटी ने इस बार जो ऑनलाइन अपने एडमिशन करवाए हैं उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ी करी है, बच्चों को अपग्रेड्स नहीं दिए हैं, उस वजह से मतलब काफ़ी ज़्यादा परसेंटेज के अंदर बच्चों को अपग्रेड्स नहीं मिले हैं। उसकी वजह से बच्चे क्या कर रहे हैं, बच्चों ने विड्रॉल लिया है, कुछ बच्चों ने उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी में ट्राई करा है, कुछ बच्चों को अब दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी नहीं हुआ था तो वो लोग ऑफलाइन काउंसलिंग के अंदर भी गए हैं। और ऑफलाइन काउंसलिंग के अंदर भी ना हमने देखा है जो ऑफलाइन काउंसलिंग का भी पहला राउंड हुआ है उसके अंदर आईपी यूनिवर्सिटी ने दिखाया भाई उस राउंड के अंदर भी बहुत सारी सीट्स खाली रह जा रही है। मतलब कुछ कोर्सेज के अंदर तो आप लोगों का हाँ मतलब बड़े बड़े जो कॉलेजेस हैं उनकी सीट्स तो फुल होकर जा रही है, लेकिन बहुत सारे कॉलेजेस के अंदर बहुत सारी सीट्स अभी खाली रह जा रही है डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज के अंदर, चाहे वो आप लोगों का ऑफलाइन राउंड से पहले था या फिर ऑफलाइन राउंड के बाद है। बहुत सारे तो आप लोगों के कोर्सेज ऐसे हैं जिसके अंदर ऑफलाइन राउंड करवाया गया है। ऑफलाइन राउंड के बाद भी आईपी यूनिवर्सिटी ने क्लियरली अपनी साइट पर नोटिस निकाला है कि भाई देखो इस इस कॉलेज के अंदर अभी भी इतनी सारी सीट्स खाली है। तो आईपी यूनिवर्सिटी अगर ऑफलाइन राउंड के बाद भी कोर्सेज के नोटिस निकाल रही है कि इस कोर्स के अंदर इतनी सीट्स खाली रह गई है, उसके अंदर इतनी सीट खाली रह गई है, सो देखो एक तो ये होता है कि आईपी यूनिवर्सिटी गवर्नमेंट की कुछ रेगुलेशंस को फॉलो कर रही है, इस वजह से वो वेकेंट सीट्स के नोटिस को निकाल रही है। लेकिन क्या आईपी यूनिवर्सिटी लास्ट राउंड के बाद भी नोटिस निकालेगी ऐसे? अगर आईपी यूनिवर्सिटी का ये round seventh round last round होता, मतलब जो अभी आप लोगों के लिए ऑफलाइन राउंड करवाया जा रहा है फिर सीयूईटी वाले बच्चों के लिए पहला राउंड जो करवाया जा रहा है, अगर ये आखिरी राउंड होता सो मुझे नहीं लगता कि आईपी यूनिवर्सिटी कोई भी आप लोगों के लिए वेकेंट सीट्स का नोटिस अब निकालती, क्योंकि हर साल ऐसा होता तो है यार। देखो बहुत सारे कॉलेजेस के अंदर काफ़ी सारी सीट्स खाली रह जाती है, लेकिन आईपी यूनिवर्सिटी ऐसे नोटिस नहीं निकालती थी। एंड अगर हम लोग प्रीवियस ईयर कुछ देखें आईपी यूनिवर्सिटी के, क्या आईपी यूनिवर्सिटी ने आठवां राउंड करवाया किसी साल के अंदर? सो बिल्कुल भाई पिछले दो चार साल का अगर मैं डेटा उठा के देखूँ तो आईपी यूनिवर्सिटी ने एट्थ राउंड भी करवाया हुआ है और वो राउंड आप लोगों का ऑफलाइन के अंदर ही करवाया जाता है। जरूरी नहीं है कि आप लोगों का एक राउंड ऑफलाइन में करा दिया तो आप अगला राउंड आप लोगों का ऑनलाइन में करवा देगी आईपी यूनिवर्सिटी, या फिर बहुत सारी सीट्स रह रही है तो वो लोग ऑनलाइन में राउंड करवा देंगे। ऑनलाइन में तो देखो भाई आप लोगों का होने के कोई चांस बनते ही नहीं है। ऑफलाइन के अंदर ही आप लोगों का एक नया राउंड आईपी यूनिवर्सिटी करा सकता है, लेकिन वो सिर्फ कुछ स्पेसिफिक कोर्सेज के लिए हो सकता है। जरूरी नहीं है कि सारे कोर्सेज के लिए कराया जाए, जरूरी नहीं है कि सीईटी वाले बच्चों के लिए कराया जाए। हो सकता है सीयूईटी वाले बच्चों के लिए वो लोग नया राउंड करवा दे, क्योंकि सीयूईटी वाले बच्चों को थोड़ा सा ना यहाँ पे मतलब ये लोग कम थोड़ी सी इंपॉर्टेंस देते हैं और दिल्ली यूनिवर्सिटी के तो एडमिशन अभी चल ही रही है। सो काफ़ी सारे रीजन की वजह से मुझे ऐसा लग रहा है कि हो सकता है आईपी यूनिवर्सिटी आप लोगों का एक और राउंड करवा दे। और आईपी यूनिवर्सिटी भाई देखो बहुत लेट लेट तक एडमिशन चलवाता रहता है अपने, सो आईपी यूनिवर्सिटी की तो टेंशन नहीं होती है, वो अपने एडमिशन को बहुत लेट तक खींच सकते हैं। सो आईपी यूनिवर्सिटी अभी सितंबर के अंदर हो सकता है एक राउंड आप लोगों का और ऑफलाइन के अंदर अनाउंस कर दे किसी किसी कोर्स के लिए, लेकिन मैं इसकी कोई गारंटी नहीं दे सकता हूँ। पिछले सालों के अंदर हाँ आठवां राउंड हुआ है। अगर आप लोगों का क्वेश्चन ये है कि एक नया राउंड हो सकता है नहीं हो सकता, तो बिल्कुल भाई एक नया राउंड करवा सकते हैं यूनिवर्सिटी, क्योंकि काफ़ी सारे कोर्सेज के अंदर अलग अलग कॉलेजेस के अंदर बहुत सारी सीट्स अभी वेकेंट रह गई है। सो उसको देखते हुए तो आईपी यूनिवर्सिटी को एक नया राउंड करवा देना चाहिए ऑफलाइन के अंदर या फिर ऑनलाइन के अंदर, वो उनकी मर्जी है। बाकी जो भी नोटिस आता है आप लोगों को इसी चैनल के ऊपर वीडियो जरूर मिल जाएगी, तो इस चैनल को आप SBSCRIBE कर सकते हैं। और अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, बिल्कुल इतना ही, धन्यवाद।